नमस्कार देरिक शिव्टाइम में आप सब का स्वागत है मैं रश्मी शल्मा कैमराबन शुवम बगत के साई समय हम गादी नगर होस्पिटल में या पर आज हर होस्पिटल के हेल्थ एंप्लाइज जो हैं वो आज धरने परदशन पर हैं ये वो लोग हैं जो करोना काल से ले परियास करें अपने ही ऑफिसवक वयक्रणा वारियूस आजए अपनी मांगों को ले कर हर होस्पिटल के प्रिमीस इसमें धरना पाईर्शन करें ये जाने का परियास करेंगे कोई भी मुलाजम ऐसे दरने में नहीं आता जब सीर से पानी उपर निकल जाता है फिर हमें ये धरना परदर्शन करते हैं यह हमारी डीपीसी लगबाग पिछले पाइच साल से नहीं हुई है बाकी डिपार्टमेंट्स में देखो हर छे मिने के बाद जीएडी का जो आडर होनी चाहिए होती है डीपीसी मगर एक हेल्थ डिपार्टमेंट ये ऐसा है जिसमें कोई डीपीसी का नाम निशान नहीं है हमारी जो वेहन जूनियर लगेगी वो जूनियर रिटायर हो जाएगी जूनियर कलर को लगेगा वो जूनियर रिटायर हो जाएगा तो बाकी डिपार्टमेंट्स में जैसे पेंशन स्कीम हो जो मुलाजम गर जाए उसका जो बड़ापे का सहरा है पेंशन उसको पेंशन अच्छी मिले कम से कम जाकि उसका जो बागी लाइफ है सुमुत गुजरे और जो हमारी बहने हैं जो बाइसो यारा हैड में काम करती हैं उनको उनकी सैलरी का कोई आज तक इस ग कोवर्मेंट से पूर जो रपील करता हूं जो में हमारा बर्निंग डिमांड है डिपी सी को उसको फॉरण लागू करें जो फार्मासिस्ट उस समय तक जो रिश्टर्ट थे जो वाई हमारे फार्फलांग एरिया में लगे हुए उन्होंने किसी कारणबस अपनी नहीं ख़ाएबी मगई मगर जो यूटी बने के बाद लेफ्ट तो और जो फार्मसिस्ट हैं उनकी रिशिषेशन लेबाटिर की इसी इन उन्हों की इनूने कि इंहों नहीं क्योंने क्यों करें ना इस सकर जिएıldी है कि जो यह बनाया हुआ हुए है जो से को इस है किरेंशν करें जो medical system की training है आप लोगों ने अगर रखी है तो इसको जा तो बंद करवा दीजी है अगर आपने उनको ना तो lessons देनी है ना जाब्स देनी है तो इसका क्या फाइदा जो बचे इतने training कर रहे हैं आपके वो training करके क्या करेंगे बार चाहे की दुकाने खोलेंगे रेडिया लग अगर अपनी practice नहीं कर सकेगा तो क्या करेंगा हम तो रिटायर होने के बाद तो बिल्कुल नकार हो जाएंगे अगर आप हमें बाहर कहते हो कि पर यहां पर साइनिंग अथाट ही नहीं है आपको डाक्टर की जरूरता है जो ब्राग प्राइवेट कहते हैं हम तो अभी at present hospital मिट्र के अंदर हैं अभी करणे हैं काल वहुआ हो जाएंगे जैंगे यावन रिटायर हों ऊधाएं करना हमने भी तो कोई क्तर यह नहीं कर रहे हैं और जो नए बच्छे ट्रेनींक कर रहे हैं जया उनके लिए बंद धर्वादों दो उनका क्राप कारभेक, आप देखो एक ट्रेनी करके बच्चा एक एक लाख दो दो लाख रुपया डिनेशन दे के ट्रेनी करेगा उसके बाद फ्री आफकास गार पे बैठ जाएगा कर ना कोई काम करेगा और बाद में क्या करेगा सुसाइड करेगा यह धारा तिनसों सब्सक्राइब यह उल्टा नुकसान हो रहा है यह तो दुनिया देख रही है कि 370 थोड़ा 370 ने तो हमें उल्टा फसाद हिया ना तो में पिंशन पूरी जो ओल्ड पिंशन थी इसकी वह भी क्लियर नहीं हुई जो हमारी जो बाई रिजिस्टेशन के लिए रो रहे हैं कि पैरमेडिक के लिए रो रहे हैं उन बिल्कुल पढ़ना चाहिए अगर नहीं पढ़ेगा तो हमें सट्कों प्याना पढ़ेगा सवाल बड़ा ये भी है कि काफी बार जो लोग फर्मासिस्टे जिनकी रिजिस्टेशन नहीं होती है कहा गया ता दारा तिन सो सतर के अब्रोकेशन के बाद रिजिस्टेशन उसे बंद कर दिया यहां ये कहा गया था कि रोजगार के नेस्टों खुलेंगे धारा तिन सो सतर एक रोड़ा है युगां की काम याभी में कहीना की जवो कश्मीर की डिवल्मेंट के लिए पर ये किस तरह की डिवल्मेंट है कि आज आप लोग ने रिजिस्ट्रेशन ही बंद कर दी जिन लोगों के परिवार ने ना जाने कैसे कैसे जुगार करके अपने बच्चों के लिए वो ट्रेनिंग करवाई और कॉलिजन तक पहुंचाया आज वो ही ट्रेनिंग करकर अगर वो घर बैटे उनका फ्यूचर कहीना के अंधकार में तो खुछ सोचिए वो क्या करेंगे उनके पस एक ही रह जाता है तो हमारी बाती दिमांड है वो प्रियोग पस हमारा यह हुआ है देखो न आगर हम साहा पर स्थाओक बैठें को अर्व इसमेंड कर थे कर तो ऊछी वे नहीं कितंग तर्म के ऑड़Thank परदान मंत्री जी आपके माधियम से यही कहना चाहरे हैं कि जो हमारा इंसेटिव उन्होंने कि था वह आप पी तक इंप्लिमेंट नहीं हुआ क्यों क्यों नहीं किया क्यों नहीं दिया वह क्योंकि वह सिर्फ वह वेट करें कि एक और कुरोना कुछ तो उसके बाद हमें फिर से टैग दिया जाएगा बस वह बाद में जब करोना चला गया तो बाद में हमारा हिला दिया जाएगा बस उतार दिया जाएगा पाकि कुछ नहीं है गुवर्मेंट इप्लाइस हमने साथ तोर पर देखा इस समय गांधी नगर होस्पिटल में जहां पर आज है हेल्थ द्वारा परिदतर्शयन किया गया परदर्शन का जो महादिन को अब बताया कि किसलिए परदर्शन किया गया यह वो लोग फूलों की वर्शाब बढ़े इंके काम को को दे कर उसी के चलती कि आज ये लोग अपनी मांगों को लेकर यहां पर प्रदेशन करें आप देखना यह है कि क्या इनकी आवाद लेटिन गुर्णर या प्रधान मंत्री जी तक पहुंच बात यह जो इनकी मांगे और मांगे भी जैनियून मांगे सबसे बड़ी बात काफी पार फॉर्मसिस्ट जो कि जि जिनकी रिजिस्टेश से फिलाल बंद कर दी गई है उन्हों ने लिकभ पर्देशन किया कि रीजी यहां कि दिग्रियों की है अपने माता-पितने उन